एलो, question कहा रहा है, an electron moves in a circular orbit with a uniform speed v it produces a magnetic field b at the center of the circle, the radius of the circle is proportional to तो आपके पास एक electron है, जो v velocity से एक circular motion कर रहा है, जिसका radius r है और center पे इसकी वज़े से, इस electron के motion की वज़े से center पे b magnetic field produce होती है क्यों होती है, बहीं moving charge है तो magnetic field produce करता ही करता है तो यह moving charge center पे कुछ भी magnetic field produce करता है, तो इस circle की radius किसके proportional में होगी हमको निकाल रहा है, so radius is proportional to what, that is we have to calculate, तो charge के move करने से देखो current आएगा, और current होगा E by T, ठीक है, अब magnetic field center पे कोई भी current carrying coil, current कहां से आए यहाँ पे, electron अगर you move कर रहे है तो current ऐसWhen you current को हम मानते हैं, व्लोओ औफ्व zag चार्ज, तो अगर current यहाँ पे इस direction भी करेगा तो electron opposite direction भी करेंगे. electron के motion को जो हम कहते हैं उसको कहते हैं electronic current और यह वाला positive charge के motion से जो current आता है उसको हम conventional current क तो यहां पर जो करंट बनेगा वो क्यों बाइटी बन जाएगा यानि कि इवाइटी हो जाएगा अब इस इवाइटी वैल्यू को हम यहां पर सब्स्ट्यूट कर देते हैं क्योंकि जो एक सर्कुलर कॉइल होती है उसके सेंटर पे करंट की वज़े से जो मैगनेटिक फिल्ट प्रोड्यूस होती है वो होती है मूनोट इवाइट अब इस आई की वैल्यू हम यहां सब्स्ट्यूट कर देंगे तो यह हो जाएगा मूनोट इन्टू इपॉन में टू आर टी समझ गा टू पाई आर उपर आ जाएगा भी अब इसको सॉल करना है पने तो सॉल करेंगे तो हमको पता है कि हमको निकालना है कि रेडियस किसके प्रपोर्शनल में है तो देखो यह कॉंस्टेंट अपना व्यू नॉट इपने बदलेगा नहीं टू भी कॉंस्टेंट अपना ठ इस प्रपोर्शनल टू अंडर रूट वी वी यह अपना अंसर हो जाएगा थैंक यू फॉर वाचिंग